नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently India ने चला है एक बहुत ही important move at the G twenty summit. आपको पता होगा कि इटली में हाल ही में खत्म हुआ है G twenty summit. Now यहाँ पर भारत पे काफ़ी दबाव डाला गया क्लाइमेट चेंज को लेकर। india ने सीधा यहाँ पर एक आंसर दिया और मैं ये कहूँगा कि ये जवाब जियोपॉलिटिक्स की चेस में एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा मूव है। india ने यहाँ पर यह कह दिया कि देखो चलो तुम लोग हमसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हो कि हम ऑल टुगेदर कार्बन एमिशंस और कम करेंगे भविष्य में, टारगेट बनाएंगे china की तरह के 2050 तक जीरो एमिशन वाला देश बन जाएगा india. हम लोग अभी के लिए ये डिमांड करते हैं कि हमको न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का मेंबर बना दो। ये जो डिमांड है ना, इससे देखो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि आने वाले एक से लेके दो साल में india फाइनली एक प्रॉपर मेंबर बन जाए NSG का। Now discuss करते हैं कि ये कैसे पॉसिबल होगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इनमें से कौन सा देश न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप NSG का मेंबर नहीं है। ये है यहाँ पे आपकी option Turkey, Australia, Saudi Arabia, Brazil. Comment section में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ जैसे मैंने आपको बताया अभी जो रिसेंटली G twenty summit हुआ है ये कंक्लूड हो चुका है इटली की कैपिटल रोम में, और मोटो था यहाँ पर पीपल प्लैनेट एंड प्रॉस्पेरिटी। और जब G twenty summit जहां भी होता है उस कैपिटल पर बेस्ड एक डिक्लेरेशन सामने आता है कि जो ये G twenty जो देश है, यहाँ पर बीस देश हैं, इनकी सहमति है इन पॉइंट्स को लेकर। Now to be honest जो पूरा रोम डिक्लेरेशन है कुछ खास नहीं है, इसमें एक दो बातें स्पेशल है बस। पहली बात यह है कि G twenty countries अब ओपनली कह रही हैं कि कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन्स हैं ये हैं अब एक ग्लोबल पब्लिक गुड, मतलब कि इंटरनेशनल लॉज के हिसाब से इन the future कोशिश की जाएगी कि जो गरीब देश हैं उनको जल्द से जल्द फ्री ऑफ कॉस्ट हम वैक्सीन्स प्रोवाइड कर पाएं, ये अच्छी बात है। उसके अलावा ये भी बात की गई कि डब्ल्यू एच ओ को जल्द से जल्द ज़्यादा वैक्सीन्स को देनी चाहिए अप्रूवल, तो कोवैक्सीन की जो अप्रूवल वाली बात है लग रहा है कि बहुत ही जल्द डब्ल्यू एच ओ क्लियर कर देगा। उसके अलावा ज़्यादा कुछ यहाँ पर डेवलपमेंट हुई नहीं है। मेन यहाँ पर फोकस आ गया फिर किस पर, क्लाइमेट चेंज पर। और जब भी क्लाइमेट चेंज की बात आती है ना तब सीधा उंगलियां उठती हैं तीन देशों पर, यूएसए, india और china. नाउ जब india से मीडिया ने पूछा कि आप लोग क्या करोगे भविष्य में 2050 में 40 के आसपास आपके क्या टारगेट होंगे, कुछ हमको बताओ कि आपकी रणनीति क्या है। india ने पहली बात तो यहाँ पर यह कहा कि अभी के लिए जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट साइन किया था कुछ साल पहले, उसके बारे में तो कंट्री से पूछो, वहां पर कौन सा कंट्री अपने गोल को हिट कर रहा है, किस कंट्री ने सोलर पावर को कितना प्रमोट किया है, वो आप पूछ नहीं रहे। अब अचानक से कहानी सारे जो बड़े देश हैं वो लेके जा रहे हैं 2050 तक, 2060 तक कि जीरो कार्बन एमिशन वाला जो देश है वो हम बन के दिखाएंगे। अब आज से इतने दशकों बाद किसने क्या देखा है कि क्या होगा, मगर india की सरकार ने यहाँ पर बहुत ही क्लेवरली एक पॉइंट सामने रख दिया पूरी दुनिया के। india ने यहाँ पर यह कहा कि देखो तुम लोग ये चाहते हो कि india कोयले का इस्तेमाल और कम करे, ठीक है, हम तैयार है करने को, हमें न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में membership दिलवा दो। अब आप यहाँ पर कहोगे इससे क्या होगा, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में अगर india मेंबर बन गया तो उसका रिलेशन क्लाइमेट चेंज से कैसे होगा? देखो india आपको पता होगा आज भी जो मेजॉरिटी अपनी पावर जनरेट करता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, वो करता है कोयले को बर्न करके। ना सिर्फ भारत, china का भी सेम केस है। एक्चुअली पूरी दुनिया को ही आप अगर देखो तो आज भी 80% से ऊपर जो इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट करते हैं इसमें कोयले को जलाकर ही बिजली बनाई जाती है। रिसेंटली हमने देखा कोयला कम पड़ गया था, तो एक बार को यह भी डर था, हमारे पावर मिनिस्टर ने कहा था कि सिचुएशन बिल्कुल टच एंड गो है, हो सकता है कि पावर कट्स भी हों। थैंकफुली हमने इंपोर्ट करके कोयला बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में कुछ हद तक सिचुएशन मैनेज कर ली और, और कंट्री में बहुत ही वाइड स्केल पावर कट नहीं दिखे। मगर हमको यहाँ पर यह पता लग गया कि कोयला आज भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है india की एनर्जी नीड के लिए। india ने यहाँ पर यह कहा कि अब तुम लोग चाहते हो हम कोयला बंद कर दें, क्योंकि कोयला हम जलाते हैं तो कार्बन एमिशन होते हैं, धरती का तापमान बढ़ता है, क्लाइमेट चेंज में इजाफा होता है। तो अगर कोयले को रोकना है और न्यूक्लियर की तरफ बढ़ना है तो हमको रॉ मटेरियल भी तो चाहिए होगा, हमको यूरेनियम चाहिए होगा, हमको नई टेक्नोलॉजी चाहिए होगी, वो हमको मिल नहीं पा रही क्योंकि india को तुम लोगों ने ब्लॉक कर रखा है न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में एंट्री पाने से। और हाँ बिल्कुल, न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का जो मेन काम है वो यही है। वैसे आप अगर इसके डॉक्यूमेंट देखोगे तो फ्रंट पेज पे लिखा है कि न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप बनाया गया है ताकि देश इररिस्पॉन्सिबल तरीके से जो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की टेक्निक है, जो यूरेनियम है, ये इधर उधर के कंट्रीज को बेचना ना स्टार्ट कर दे। एक प्रॉपर गाइडलाइंस हो, प्रॉपर सिस्टम हो कि अगर एक देश को यूरेनियम परचेज भी करना है एनर्जी बनाने के लिए तो वो भी nsg की गाइडलाइंस के अंडर ही होगा। अब india सिंस इसका पार्ट है नहीं तो हमको ऑब्वियस सी बात है प्रॉब्लम आती है यूरेनियम परचेज करने में। और india ने ये बात साफ साफ रख दी यहाँ पर, क्योंकि india को आप अगर देखो हमने 2016 में अप्लाई किया था nsg की membership के लिए। ऑलमोस्ट सारे कंट्रीज यहाँ पर रेडी थे। nsg में टोटल आप अगर देखो 48 देश हैं, 47 कंट्रीज यहाँ पर राजी थे, ऑलमोस्ट 47 राजी थे। china ने यहाँ पर अड़ंगा डाल दिया, china ने यहाँ पर कहा कि नहीं, india को membership नहीं मिलेगी। बाकी कंट्रीज ने कहा कि क्यों india को क्यों membership नहीं मिलेगी, तो china का यहाँ पर रीजन ये था कि india के पास न्यूक्लियर वेपन्स होते हुए भी इन लोगों ने npt पे हस्ताक्षर नहीं किए। npt क्या है? ये है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। अब india ने देखो 1968 में इस ट्रीटी पे साइन किया नहीं था, जब बाकी कंट्रीज ने साइन किया था उस वक्त india के पास न्यूक्लियर वेपन्स थे भी नहीं, तो वो तो हमारी जो गाड़ी थी छूट गई। अब आज के समय हम अगर npt को साइन करते हैं तो इसका मतलब ये होगा जो भी हमारी यूरेनियम को एनरिच करने की साइट्स है वहां पर IAEA इंटरनेशनल एटॉमिक एसोसिएशन के जो लोग हैं वो वहां पर रखेंगे निगरानी। उसके अलावा India in the future nuclear test कर नहीं पाएगा, न्यूक्लियर वेपन्स बना नहीं पाएगा। अगर पता लग गया कि india कुछ टेस्ट कर रहा है या फिर वेपन्स बना भी रहा है तो india पे लग जाएंगे सैंक्शंस। बेसिकली आज के समय हम npt को साइन कर नहीं सकते, अगर साइन कर देंगे तो इससे एक तरीके से आप कह लीजिए न्यूक्लियर वेपन की जो फील्ड है उसमें हम अपनी पावर गंवा देंगे। china ये बात जानता है कि india npt पे साइन नहीं कर पाएगा, तो इसी बेसिस पर china बार बार ये बोलता है कि india को एंट्री मत दो, और अगर देनी भी है, अगर india के लिए कोई स्पेशल रूल आएगा भी कि ये जी देखिए एक्सेप्शन है, india के लिए हम स्पेशल रूल लेके आएंगे कि बिना npt साइन किया हुआ देश मेंबर बनेगा न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का, अगर ये ऐसा लॉ बनेगा तो उसमें pakistan को भी डालो। ये china की यहाँ पर डिमांड थी। और फनी बात यहाँ पर यह है कि जब 2016 में india ने किया membership के लिए अप्लाई, china ने ब्लॉक किया और उसके पीछे पीछे pakistan ने जो अपनी membership है उसकी एप्लीकेशन डाल दी। ना तब से लेकर अब तक हम देख रहे हैं पाँच साल हो गए, NSG का मामला बिल्कुल अटका हुआ है। इस वजह से देखो सबसे बड़ा लॉस india को ये हुआ है कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स की जो टेक्नोलॉजी होती है, यूरेनियम परचेज करने का बहुत ही जो सिंपल प्रोसेस होता है उससे india दूर रहा है और हमको बहुत ही मुश्किल से कंट्रीज के साथ one to one agreement sign करने पड़े, उसमें भी बहुत ही कम क्वांटिटी में, लिमिटेड क्वांटिटी में हमको यूरेनियम मिलता आया है। तो india ने यहाँ पर यह कहा कि देखो आज के समय न्यूक्लियर एनर्जी भी ग्रीन एनर्जी है और ये बात कह चुके हैं IAEA के chief, international atomic energy agency के चीफ। तो अगर आप इस ग्रीन एनर्जी से हमको दूर रखोगे तो हमसे कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि हम लोग कोयले को यूज करना बंद कर देंगे all together in the near future? That can not be possible. तो देखिए india ने यहाँ पर पूरी दुनिया के सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रख दिया है और सरकारें यहाँ पर सोचेगी और प्रेशर भी डालेगी अब यहाँ पर china पर, यूएस ऑलरेडी डाल रहा है और दुनिया का भी प्रेशर आएगा china पर कि india को अब एंट्री मिल जानी चाहिए न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा अब india को अगर मिल जाती है तो pakistan को भी मिल जाएगी, तो इसका आंसर है नहीं। india देखिए यहाँ पे एडवांटेज उठा रहा है अपनी साइज़ का, इकोनॉमी का, हाई ग्रोथ रेट का। दुनिया को पता है कि आने वाले 10 साल में india में मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो पावर कंजम्पशन बढ़ेगी, पावर कंजम्पशन बढ़ेगी तो और ज़्यादा कोयला जलाना पड़ेगा। तो india को देखिए ऑल टुगेदर अगर ग्रीन एनर्जी देनी है तो उसके लिए NSG memebership इंपॉर्टेंट है। pakistan की इकोनॉमी देखिए, पहली बात तो कोई खास ग्रोथ रेट नहीं है। कोविड में ये हुआ है देखिए pakistan की इकोनॉमी अगर ज़रा डिप नहीं हुई तो ज़रा फिर उठी भी नहीं है, मतलब ऑलमोस्ट आप कह लीजिए बहुत ही लो पेस पर ग्रोथ कर रही है और कोई अभी के लिए उम्मीद दिख नहीं रही कि pakistan में बहुत ही बड़े स्केल पर मैन्युफैक्चरिंग होने वाली है, इनकी इकोनॉमी भागेगी और यहाँ से बहुत सारे कार्बन एमिशंस होंगे। तो बहुत ही सही टाइम पे हमने ये बात सामने रखी है, क्योंकि आपको पता होगा कि G twenty summit के बाद ग्लासगो स्कॉटलैंड में बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग है क्लाइमेट चेंज को लेकर, जिसका नाम है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज मीटिंग 26। तो एब्सोल्युटली ब्रिलियंट मूव। और ये जो सारी बातें हैं दुनिया के सामने, ये PM Modi ने नहीं रखी, ये रखी है पीयूष गोयल साहब ने, जो आज के समय शेरपा है। शेरपा क्या होता है? शेरपा आप कह लीजिए एमिसरी होता है एक देश का जी सेवन जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में। ये पीएम प्रेसिडेंट के साथ चलते हैं और कंट्री की जो पॉलिसी रिलेटेड बातचीत होती है वो करते हैं मीडिया के साथ। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से पीयूष गोयल साहब ने यहाँ पर india का स्टांस रख दिया दुनिया के सामने। और अब देखते हैं कि india की nsg memebership को लेकर इन द फ्यूचर क्या तरक्की होती है। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन में कि इनमें से कौन सा देश न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का मेंबर नहीं है। तो सही उत्तर यहाँ पे क्या है? सही उत्तर यहाँ पे है option, option C Saudi Arabia. यहाँ पे आप देख पाओगे ये सब 48 मेंबर है आज के समय न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में। इसमें आपको ब्राजील मिलेगा, उसके अलावा यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया है और इवन टर्की भी इसका मेंबर है। इन सब कंट्रीज ने npt साइन कर ली है। Nuclear weapon in the future आने के चांसेस ऑलमोस्ट जीरो है अब यहाँ पर। मगर यहाँ पे इस लिस्ट में आपको सऊदी अरेबिया नहीं मिलेगा। माना यह जाता है कि इन द फ्यूचर ईरान अगर न्यूक्लियर बॉम्ब बना लेता है तो उसके कुछ ही सालों बाद सऊदी अरेबिया भी एक न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की कोशिश करेगा। इस-, इसलिए सऊदी अरेबिया ने भी यहाँ पर अभी तक NSG को ज्वाइन किया नहीं है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे upsc, ssc, IIT, JEE, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, choose the exam of your choice. For example आपको प्रिपेयर करना है for NEET UG, click on NEET UG और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो आइकॉनिक कोर्स है यहाँ पे आपको फायदा ये मिलेगा कि one to one live mentorship आपको दी जाएगी। उसके अलावा होंगे live doubt solving sessions, physical notes आपको मिलेंगे। This is the premium course Unacademy has to offer. तो इसका 12 मंथ, 18 मंथ, 24 मंथ कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। सीधा यहाँ पे आप एक कोड डालोगे PD10 तो प्राइसेस गिर जाएंगे यहाँ पर। So use the code PD10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.